हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। कई बार ऐसा देखा जाता है कि स्टूडेंट्स अपने answers sheet का Front Page लिखने में गलती कर देते हैं, जिसके वजह से उनका रिजल्ट Pending में चला जाता है। तो इसको लेके Cbse के तरफ से साफ निर्देश दे दिया गया है कि answers sheet का जो Front Page है उसमें किसी भी तरह का कोई गलती नहीं होना चाहिए। इसको लेके Cbse ने एक सैंपल यहाँ पे answers sheet भी जारी किया है, तो इसको सीख लेके जाना है। Cbse का ऐसा निर्देश है कि आपको answers sheet का जो Front Page है सही तरीका क्या है भरने का, ये आपको सीख कर जाना है। अगर आपका गलत हो जाता है तो आपका रिजल्ट Pending में चला जाएगा, तो इस बात का ध्यान में रखें। और आज मैं आप लोगों को जैसा फॉर्मेट बता रहा हूँ बिल्कुल इसी फॉर्मेट के अनुसार आप लोगों को भरना भी है, ठीक है। चलो यहाँ से शुरू करते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट यहाँ पे लिखा गया है, तो जो भी सब्जेक्ट का आपका एग्जामिनेशन होगा, सपोज करो कि अगर पहला दिन मेरा इंग्लिश का एग्जामिनेशन है तो यहाँ पे आपको इंग्लिश लिखना है। अब ये जो इंग्लिश है ये आप चाहो तो कैपिटल भी लिख सकते हो, स्मॉल भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पहला लेटर ये कैपिटल होगा। आप चाहो तो यहाँ पे आप आगे स्मॉल लिख सकते हो, लेकिन स्मॉल नहीं लिख के आप कैपिटल ही लिखो तो ये आप लोग के लिए ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इंग्लिश लिख लिए, ओके। कैपिटल ही लिखो, स्मॉल लिखोगे तो हो सकता है आगे दिक्कत हो सकती है, बट कैपिटल लिखोगे कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे यहाँ पे day and date of examinations है, यानी कि किस दिन और कौन, मतलब कौन से डेट पे आपकी एग्जामिनेशंस है। तो डे में मान के चलो आपका मंडे का एग्जामिनेशंस है, तो यहाँ पे आपको लिख देना है मंडे। ये आप स्मॉल ही लिखना, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है, मंडे। और डेट बोला गया है तो मान के चलो 27 तारीख को आपकी एग्जामिनेशंस है, तो यहाँ पे आपने ट्वेंटी सेवेंथ टी एच लगा दिए, यहाँ पे मार्च कर दिए और स्पेस कम हो जा रहा है इस वजह से हम नीचे इसको यहाँ पे लिख दिए, ओके। ऐसे आपको यहाँ पे ज़्यादा स्पेस मिलेगा, फिलहाल मेरे पास यहाँ पे स्पेस कम दिया गया है, बट कॉपी में आपको यहाँ पे ज़्यादा स्पेस मिलेगा, ठीक है। चलो ये हो गया। और स्पेस अगर कम भी रहता है तो जैसे इस चीज़ को हमने बड़ा करके लिखा तो इसको थोड़ा छोटा कर लेना ताकि यहाँ से यहाँ मेरा अट जाए। अब आगे है medium of answering the paper. आप किस मीडियम में आंसर को लिख रहे हो। अगर आप हिंदी में लिख रहे हो तो हिंदी लिखना है, अगर आप इंग्लिश में लिख रहे हो तो आपको यहाँ पे इंग्लिश ही लिखना है इस तरह से, क्योंकि इंग्लिश का पेपर है तो ये तो आप हिंदी में लिखोगे नहीं। अब जैसे सोशल साइंस है तो जो बच्चे का सोशल साइंस इंग्लिश में चलता है इंग्लिश में लिखेंगे आंसर यहाँ तो इंग्लिश लिख देंगे, हिंदी में लिखना होगा तो हिंदी लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे है write code number as written on the top of the question paper. अब जो आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा उसमें एक कोड लिखा होगा, ठीक है। जैसे मान के चलो इस तरह से लिखा हुआ रह सकता है, स्लैश लगा हुआ रहेगा, तो ध्यान रखना वही वाला कोड जो होगा यहाँ पे लिखना है। क्वेश्चन पेपर मिलेगा, क्वेश्चन पेपर में देख लेना कि स्लैश टाइप में कहाँ पे है, इस तरह स्लैश होगा और ये वाला कोड आपको इस तरह से फिल कर देना, मतलब जो भी कोड होगा क्वेश्चन पेपर के ऊपर में कोड होगा, ठीक है।
आगे है number of supplementary answer book. अब देखो एक तो आपको आंसर बुक मिला ही है, अब उसके अलावा अगर आपने और भी कोई पेज लिया हुआ है एक्स्ट्रा में, ठीक है, तो आपको वहाँ पे लिखना है कितना आपने पेज लिया है। अगर एक भी नहीं लिया है तो जीरो जीरो लिख ले लेना, ठीक है। और अगर आपने एक पेज लिया है तो एक लिख लेना, दो पेज लिया है तो दो लिख लेना। समझ में आ गया होगा। अब आगे है कि अगर आप फिजिकली चैलेंज हो तो इसमें से आपको टिक करना है कि आप किस कैटेगरी के हो, अदरवाइज इसको कुछ नहीं करना है, ठीक है। अगर आप किसी आप में अगर किसी तरह का शारीरिक दोष नहीं है तो इसको कुछ नहीं करना है आपको, और अगर होगा तो जैसा भी होगा आप अपने कैटेगरी के अनुसार इसको फिल कर सकते हो। अब यहाँ पे लिखा गया है कि वेदर राइटर प्रोवाइडेड, क्या आपके लिखने के लिए किसी को प्रोवाइड किया गया है, तो ये तो आप खुद से लिख रहे हो ना, तो यहाँ पे आपको नो लिखना है, और प्रोवाइड किया जाएगा तो यस लिखना है, ठीक है। तो ये वाली जो सारी इन्फॉर्मेशन है आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा किस तरह से हमें सारा भरना है। अब चलो इस पेज को समझ लो कि ये वाली पेज आपको किस तरह से भरनी है। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले तो कैपिटल लेटर में आप लोग को अपना नाम लिखना है, जो भी नाम होगा आपका। जैसे अगर मेरा नाम रोशन है तो R A U S H A N Roshan लिख दिए। एक स्पेस छोड़ देना है और यहाँ पे फिर लिखना है आपका जो भी टाइटल होगा, जैसे मेरा राज है तो हम आर ए जे लिख दिए, ठीक है, रोशन राज। अब देखो यहाँ पे खोजना है, जैसे आर कहाँ है तो यहाँ पे इस तरह से आर खोजना है और इसको इस तरह से डार्क कर देना है। देखना, ध्यान देना, इसको डार्क करने में सावधानी बरतना, क्योंकि यही आपका स्कैनिंग होता है, ठीक है। अगर आपका डार्किंग में इधर उधर चला जाएगा, जैसे यहाँ से खींच कर हम इधर कर दिए तो उससे प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। अच्छे से इस तरह से सर मतलब डार्क कर देना है। अब ए है तो ए यहाँ पे खोजेंगे, इसमें मिस्टेक नहीं होना चाहिए। यहाँ पे डार्क करने में किसी भी तरह का कोई मिस्टेक नहीं होना चाहिए, एकदम सावधानी पूर्वक एकदम ध्यान से इसको एकदम अच्छे से डार्क करना। किसी भी तरह का कोई गलती अगर यहाँ पे होगा, रिजल्ट साफ जो है वो Pending में चला जाएगा। तो यू कर लिए। फिर इसी तरह से यहाँ पे हमें एस खोजना है, एस यहाँ पे मिल गया, एस पे हम यहाँ पे इस तरह से फिर डार्क कर देंगे। फिर हमें यहाँ पे एच खोजना है, फिर यहाँ पे हम एच खोज लेंगे। देखो यहाँ पे एच है, यहाँ पे हम इस तरह से फिर डार्क कर दिए। इसके बाद फिर आगे हमें ए पे करना है, फिर इसी तरह से आगे हमें एन पे करना है। तो इस तरह से पूरा डार्क कर लेना है। और आपका जो भी टाइटल होगा, टाइटल और अपने नेम के बीच में एक स्पेस छोड़ना है। फिर ध्यान रखना यहाँ पे भी नहीं जाना है। फिर यहाँ पे आर हमें खोजना है, फिर इसी तरह से, ठीक है। फिर यहाँ पे आर में हम इस तरह से कर दिए, फिर इसी तरह से हम ए में कर दिए और फिर हम यहाँ पे जे में कर देंगे। तो इस तरह से आपको डार्क कर लेना है। ओके, चलो यहाँ पे हो गया। अब हमें यहाँ पे अपना रोल नंबर लिखना है। तो देखो एक चीज़ का ध्यान में रखना कि जो आपके एडमिट कार्ड में जो नेम होगा, जो भी रोल नंबर होगा, तो एडमिट कार्ड से देख के इन जो भी चीज़ों को भी मैं बता रहा हूँ देख देख के भरना है। अब ऐसा नहीं कि एडमिट कार्ड में आपका नाम कुछ और है और यहाँ पे आप नाम कुछ और लिख रहे हो। जो भी नाम है, मिस्टेक भी अगर एडमिट कार्ड में हो गया है, अगर आपने नहीं सुधरवाया है तो वही वाला नाम आपका हमेशा रह जाएगा, वही वाला आपको लिखना होगा, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखें। तो मान के चलो यहाँ पे हम अपना कोई भी एक जो रोल नंबर है उसको लिख लेते हैं, ठीक है। मान के चलो हम यहाँ पे कुछ भी अपना जो भी रोल नंबर है उसको भर लिए। अब उसी तरह से यहाँ पे फाइव में कर देंगे हम, आ, उसी तरह से फिर यहाँ पे एट में कर लेंगे हम, मतलब जो भी आपका रोल नंबर होगा वो यहाँ पे लिख के, जैसे कि हमने नेम में डार्क किया था उसी तरह से यहाँ पर भी आपको डार्क कर लेना है। किसी भी तरह का कोई मिस्टेक नहीं होना चाहिए। मिस्टेक होगा रिजल्ट साफ जो है Pending में चला जाएगा। Cbse का साफ तौर पे निर्देश है, मिस्टेक नहीं होना चाहिए। और बहुत बार बच्चों के रिजल्ट Pending में गए हैं, रीज़न होता है यही Answers sheet का जो Front Page है उसमें गलती करना। अब मान के सब्जेक्ट कोड है तो सब्जेक्ट कोड ये भी आपके एडमिट कार्ड में लिखा हुआ रहेगा, जो इस दिन जिस भी सब्जेक्ट का आपके एग्जामिनेशन होगा लिखा हुआ रहेगा, सब्जेक्ट नेम होगा, सब्जेक्ट कोड होगा। तो इसमें भी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि अगर मुझे सब्जेक्ट कोड याद नहीं है, एडमिट कार्ड में सारा लिखा हुआ रहेगा। तो बस जो भी सब्जेक्ट कोड आपका होगा, जैसे मान के चलो इंग्लिश है तो इंग्लिश का जो भी सब्जेक्ट कोड होगा, हालांकि ये नहीं है, ध्यान रखना ये नहीं है आपके एडमिट कार्ड में होगा। मैं बस आपको ये एक सैंपल बता रहा हूँ कि किस तरह से आपको भरना है, ठीक है। तो यहाँ फोर के नीचे हम फोर को डार्क कर दिए, फिर टू के नीचे हम यहाँ पे टू को डार्क कर दिए। अब यहाँ पे लिखा गया है सेंटर नंबर। अब इस चीज़ को ध्यान में रखो कि आपके जो भी एडमिट कार्ड होंगे वहाँ पे दो नंबर होगा, एक स्कूल नंबर होगा, एक सेंटर नंबर होगा। तो स्कूल नंबर यहाँ पे मत भर देना, सेंटर का जो भी नाम होगा, जैसे कि आपको एडमिट कार्ड मिला हुआ है सेंटर मान के चलो दे दिया आयप्पा स्कूल, तो आयप्पा के बगल में जो है एक नंबर लिखा हुआ होगा, देख लेना, ठीक है। जो भी नंबर होगा वही वाला यहाँ पे फिल कर देना, ओके। तो फिल करने के बाद फिर वही है, हमें डार्क करना है, तो डार्क हर जगह आपको इस तरह से डार्क करते जाना है, ओके। इस तरह से आपको डार्क कर लेना है। तो जो भी स्कूल नंबर होगा, जो भी सेंटर नंबर होगा उसको लिख लिया, स्कूल नंबर मत लिख देना, फिर हो जाएगा गलती वो। अब आ जाते हैं यहाँ पे रोल नंबर। तो जैसे रोल नंबर तो हम यहाँ पे फिल कर चुके हैं, तो अब इसको हम हमें भरना है वर्ड्स में। तो वर्ड्स में कैसे भरेंगे, तो ये भी वर्ड्स में भी आपका जो भी एडमिट कार्ड है उसमें दिया हुआ रहेगा। अब ऐसा नहीं कि मुझे वर्ड्स में लिखने नहीं आ रहा है तो हम सर कैसे लिखे, आपके एडमिट कार्ड में रोल नंबर वर्ड्स में भी लिखा हुआ रहेगा। जैसे इसको कितना पढ़ सकते हैं, one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh, तो इसको हम लिख सकते हैं फिफ्टी एट लाख, ठीक है, फिफ्टी एट लाख थर्टीन थाउजेंड थर्टीन थाउजेंड और कितना है फोर हंड्रेड एटी नाइन। तो स्पेस कम है तो यहाँ पे हम फोर हंड्रेड हंड्रेड एटी नाइन है। स्पेस आपके कॉपी में ज़रूर रहेगा, ठीक है। आपके जो भी Answers sheet रहेंगे उसमें स्पेस आपको ज़्यादा मिलेगा। फिलहाल हमने यहाँ पे दूसरा पेपर यूज़ किया हुआ है, इस वजह से मुझे स्पेस कम मिला, आपको स्पेस ज़्यादा मिलेगा। और स्पेस अगर कम भी रहता है तो हमने फ़िलहाल यहाँ पे आप लोगों को समझाने के लिए जल्दी जल्दी मैं भर रहा हूँ, इस वजह से थोड़ा सा दूर दूर हमने भरा हुआ है। आपको थोड़ा सा छोटा करके भरना है, ठीक है, अगर स्पेस कम भी रहा तो। अब आ जाते हैं फादर्स नेम। तो फादर्स नेम आपका जो भी है वो आपको भर देना है। जैसे अगर राजन, ठीक है, राजन राज है, चाहे जो भी है, जो भी आपको आपके फादर्स का नेम होगा इस तरह से भर देना है। ये कैपिटल स्मॉल इसमें कोई भी ज़रूरी नहीं है कि आप कैपिटल लिखो या फिर स्मॉल लिखो। और लास्ट में आ जाता है कैंडिडेट का सिग्नेचर, यानी कि आप यहाँ पे अपना सिग्नेचर करोगे। और बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं सिग्नेचर में मतलब जैसे तैसे आर लिख के ये कर दिए या फिर ए लिख के इस तरह से कर दिए। इस तरह का सिग्नेचर नहीं करना है, आपको अपना फुल नेम लिखना है रनिंग लेटर में, ठीक है, इस तरह से जो भी आपका नेम होगा। यहाँ पे आप आपको नाम लिख लेना है, ठीक है, सिंपली बस रनिंग लेटर नाम लिखना, कैपिटल नहीं लिखना, यहाँ पे स्मॉल ही लिखना सारा, ठीक है। तो यहाँ पे किसी भी तरह का सिग्नेचर ऐसे नहीं कि हम ऐसे कर दिए और ऐसे कर दिए या फिर ऐसे से ऐसे कर दिए, इस तरह का सिग्नेचर नहीं करना है, अपना नाम पूरा लिखना है। ओके, समझ में आ गया होगा। बाकी यहाँ पे जो भी आपके जो भी एग्जामिनर जो आपके एग्ज़ाम ले रहे होंगे वो आपके यहाँ पे साइन करेंगे और यहाँ पे फिर आप लोग का जो भी ऑफिस यूज़ के लिए है वो यहाँ पे दिया हुआ है। तो यह आपको हमने पूरा प्रोसेस बता दिया है कि किस तरह से आप लोग को Answer sheet Front Page भजना भरना है और इसको सही सही भरे, गलती ना करे, वरना रिजल्ट आपका Pending में चला जाएगा। Cbse का साफ निर्देश दिया हुआ है। तो एग्जामिनेशंस की और अच्छे से तैयारी करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you, bye bye.